कि यह गाइज वल्कम बेक टू माई न्यू ब्लोग कैसे हो आप सब भाई होप सब ठीक होंगे तो आज का व्लोग मैंने स्टाट कर लिया है शोपरों गाइज अभी बज़े हैं सुपर के 9 और मोसम बहुत अच्छा हो रहा है बहुत अच्छा मोसम हो रहा है गाइज कि मारी बाइक भी दूल चुक यह गाइज देख सकते हो बारिश में पानी पानी भर तुक है गाइज बारिश हो रही है बहुत अच्छा मोसम हो रहा है गाइज आज पार अब आज आज पार आज तो हाजी कैसे हो तो दूपएर के बजी हैं अभी एक और और मैं आया हूं घर पर तो घर पर आकर मैंने सोचा भूर वलोग होना लिया जाए क्योंकि मैंने खाना भी अभी खाया गाई अभी मोसम भी खुल चुका है सुबबा सुबत बहुत अच्छा मोसम हुग था पारीश भी आई थी तो मैं सौच रहाँ कि शौप पर जा गाँ देख लेता हूँ कि किसी शौप पर जा गए कर लिखता हूं सबसे पहले तो अब मैं शौप पर जागर पहले कवर देखूंगा फिर जो मेरको कोई पसंद diver तो स्थालॆ पहर और निकल चुकी है सुबहा सुबहा तो बहुत तेज़ बारिश थी घाई अपको दिखा तो मैं अभी का मौसम कैसे और देख सकते हो गाईस, बातलों के बीच में धूप निकल रही है और बातल भी है थोड़े थोड़े लेकिन तुब भूत ते जागा इस टाइम तो अभी का कुछ सीन ऐसा है तो गाइज अभी बजी है पांच और देख सकते हो मेरे साथ प्रवील है और अभी हम कर रहे हैं थोड़ी सी सुपाई यहाँ पे थोड़े हमने प्लांट लगाए हुए हैं गाइज यहाँ पे देख सकते हो आप यह चोटे-चोटे गंबलों में प्लांट लगाये हूए है गाइस यह बहुत टाइट टाइट हो रखे है तो इनकों खौन आए मान पानी देने के लिए पिछे प्रवीन करने है इसकी पाइंगे तो यहां पे भी है। यह देख सकते हो कितने सारे हैं गाई यहां से लेके यहां तक और यह भी है यहां पर यह देख सकते हो आप यह वल्ले हैं गाईस और एक वो लेखो वो सारे के सारे जितने भी है ना यह इसा भी हमें आज सापसपाई करनी है इनकी उसमें खाद डालनी है और कटिंग करनी है हां तो एक करते हैं साफफ़ाई हम इसकी तो प्रवीन भी रेड़ी हो चुका है तो गयश यह भी रेड़ी है मैं भी रेड़ी हूं तो इसकी saaf-safih करते हैं और मिलता हूं आपको रात को जाना कहीं मत भालोग में बने रहना तो वाप को मैं अभी तो नहीं कल कल दिखाऊगा कल के ब्लोग में साफ वाई होकर कैसे लगते हैं तो आज रात तक तो यह इसका भी सपाई ही होगी कि बहुत गंद रखे हैं पानी घंड लगाके सारा साफ करते हैं यह ठीक है गई दो गंटे लग जाएंगे एक कम से कम इसमें तो साफ सपाई करके मिलते हैं ठीक है जाना कहीं मत तो फाइनली गाईज हमने सारे प्लांट्स ठीक कर दिया है खाद भी डाल दिया सभी में और गमलों की सैटिंग कर दिया गाईज ओट पानी बगारा डाल कर सब फिनिश हो गया काम तो अभी अंधेरा हो चुका है बाहर तो मलब लाइट तो जोलरी है ले क्रूब कर अर्ड़ा हो